हेलो एवरीवन, आज हम लोग सॉल्व करेंगे RS Aggarwal का चैप्टर 11 जिसका नाम है T ratios of some particular angles. अब देखो जो ये हमारा चैप्टर है, इस चैप्टर में एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है Exercise 11। क्लियर। अब इस एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए आपको T ratios of some particular angle का आना बहुत जरूरी है। अब वो आएगा कैसे, ये सब होता क्या है, ये सब हमने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया था। ठीक है, क्या बताया था इंट्रोडक्शन वीडियो में कि ये जो टेबल दिख रही है ना, ये टेबल हमारी बनती कैसे, ठीक है, और इसको हमें याद कैसे करना है, और ये सब कैसे हम लोग करते हैं, इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, ये सब हमने सीखा था इंट्रोडक्शन वीडियो में। ठीक है, अगर आपको ये टेबल नहीं आती, कॉस जीरो की वैल्यू क्या होती है, साइन जीरो की वैल्यू क्या है, टेन जीरो की वैल्यू क्या है, टेन नाइन्टी की वैल्यू क्या है, अगर आपको ये टेबल नहीं आती तो मेरी बात मानो ये आप क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले क्या करना है, इस टेबल को रट लेना है, और रटने का एक बहुत ही ईजी तरीका हमने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया है। ठीक है, तो चलो हम मान लेते हैं कि आपको ये टेबल आती है और हम लोग आज के ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं Exercise 11 के। तो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि evaluate each of the following, मतलब यहाँ पर दिया हुआ है साइन 60, कॉस 30, कॉस 60 और यहाँ पर साइन 30। कह रहा है कि इसकी वैल्यू बताओ और प्लस कर दो। सिंपल सी बात है। अब ये क्वेश्चन ना देखने में बहुत टफ लगेंगे, मगर अगर आपको टेबल आती है, जो कि ये वाली टेबल है, साइन 30 साइन 60 की वैल्यू क्या है, तो आपको ना ये इजी लगने लगेगा। इसमें करना कुछ नहीं है, बस देखो यहाँ पर साइन 60 लिखा हुआ है ना, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर साइन 60 की वैल्यू देखो रूट थ्री बाई टू है, रूट थ्री बाई टू हमें लिख देनी है। और इसी तरह हमें कॉस 30 की वैल्यू, कॉस 60, साइन 30 और इसको फिर ऐड मल्टीप्लाई जैसे क्वेश्चन कहेगा उसके अकॉर्डिंग हमें करना है। ठीक है, तो इतनी बात समझ गए। तो चलो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं ये कैसे होगा। अब यहां पर ध्यान से देखो, क्वेश्चन ने कहा है साइन 60 और कॉस 30। तो सबसे पहले देखो साइन 60 की वैल्यू क्या होती है, हम यहां पर वैल्यू लिख देते हैं। तो साइन जो 60 उसकी वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, clear है। और यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लाई बीच में, तो हमने यहाँ पर बीच में मल्टीप्लाई कर दिया। फिर यहाँ है कॉस 30, अब कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है, ये भी होती है रूट थ्री बाई टू होती है, क्लियर है। और यहाँ पर बीच में प्लस है तो प्लस कर दिया। यहाँ पे लिखा है कॉस 60, कॉस 60 होता है वन बाई टू, ये हमने वन बाई टू कर दिया। और यहाँ पर क्या है, बीच में मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई। अब यहाँ पर लिखा है साइन 30, अब जो साइन 30 होती है इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई टू, क्लियर है। अब देखो root three into root three करोगे तो क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री, टू टू ज़ा क्या होता है, फोर होता है, ये हो गया हमारे पास फोर, प्लस कर दिया, one into one one, two two ज़ा क्या होगा, फोर हो गया, तो ये फोर कर दिया। अब इसका हमने एलसीएम ले लिया तो यहाँ पर फोर आ गया, यहाँ पर थ्री आ गया, यहाँ पर प्लस वन हो गया, और यहाँ पर क्या मिल गया हमें, four by four, four by four मिल गया। तो फोर से फोर कैंसिल हो गया, हमें क्या मिल गया, वन मिल गया। तो यहाँ पर जो हमारे पास सोल्यूशन आया वो क्या हो गया, वन, और ये जो वन है ना यही हो गया हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, बहुत सिंपल है, देखो कुछ ज़्यादा करना पड़ा, बिल्कुल भी नहीं करना पड़ा। अब इसी तरह हम लोग इसका दूसरा क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, तो देखो हमारे पास जो दूसरा क्वेश्चन दिया है वो कह रहा है कि हमारे पास साइन सिक्सटी कॉस थर्टी, तो यहाँ लिख देते हैं पहले साइन 60 है हमारे पास और यहाँ पर है कॉस 30, क्लियर। अब यहाँ पर दिया हुआ है माइनस कॉस 60 दे दिया गया, कॉस 60 दे दिया गया और दे दिया गया हमें साइन 30 और यहाँ पर है हमारे पास साइन साइन 30, ठीक है, क्लियर है। देखो जो ऊपर दिया गया वही नीचे वाला क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, बस यहाँ पर प्लस दे दिया गया, यहाँ पर माइनस, बस इतना ही डिफरेंस है। और जो करेंगे ना बिल्कुल सेम वैसे करेंगे, इसकी वैल्यू बस हम लोग उठा के रख देंगे, ठीक है। तो साइन 60 की वैल्यू क्या होती है, साइन 60 की वैल्यू होगी भैया three by two. Cos thirty की वैल्यू क्या होती है, कॉस 30 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू होती है, लो लिख दिया थ्री बाई टू। अब बीच में मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई, यहाँ पर माइनस है तो माइनस, कॉस 60 की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो यहाँ पर कर दिया वन बाई टू, और साइन 30 की वैल्यू होती है भैया वन बाई टू, तो ये भी हमने कर दिया वन बाई टू, क्लियर है। Root three into root three क्या हो जाएगा भैया, root three into root three हो जाएगा हमारे पास थ्री, टू इंटू टू हो जाएगा फोर, बीच में माइनस वन बाई फोर हो जाएगा, क्लियर हो गया। अब इसमें हमने फिर से एलसीएम ले लिया, यहाँ पर फोर आ गया और ये हो जाएगा हमारे पास थ्री माइनस वन हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू बाई ये हो जाएगा फोर, टू से फोर कैंसिल, तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई टू, और ये जो वन बाई टू आया है यही हो गया क्वेश्चन नंबर टू का हमारा आंसर, क्लियर हो गया। देखो बहुत ईजी ये क्वेश्चन है, बस शर्त इतनी है आपको इसके सारे रूल और ये जो हमारे पास वैल्यू है ना ये पता होना चाहिए। अगर वैल्यू पता हो गया तो भैया ये इजी से भी आसान लगेगा, क्या इजी से भी आसान, बहुत इजी है, बिल्कुल हलवा लगेगा ये क्वेश्चन। तो अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है वो है कॉस सिक्सटी है, क्या है कॉस सिक्सटी, फिर है हमारे पास कॉस थर्टी, कॉस थर्टी हो गया, ठीक है, बीच में माइनस है, फिर साइन सिक्सटी है, साइन सिक्सटी, और फिर हमारे पास है साइन थर्टी है, क्लियर। अब यहां पर साइन हमारे पास थर्टी है, अब यहां पर कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू लिख दिए वन बाई टू, और कॉस थर्टी की वैल्यू होती है root three by two, root three by two कर दिया, बीच में माइनस माइनस, साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है रूट थ्री बाई टू होती है, थ्री बाई टू कर दिया, मल्टीप्लाई बीच में है ना। अब यहाँ पर साइन थर्टी, साइन थर्टी की वैल्यू होती है भैया ये होती है वन बाई टू, ठीक है, वन बाई टू हमने कर दिया। अब देखो रूट थ्री इंटू वन करोगे तो क्या आएगा, रूट थ्री इंटू वन करोगे तो रूट थ्री आएगा, टू टू ज़ा क्या होता है फोर होता है, फोर कर दिया, minus root three into one करोगे रूट थ्री आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा। इसका हम लोग क्या कर सकते हैं एलसीएम ले सकते हैं, तो हमने एलसीएम ले लिया, फोर आ गया हमारे पास एलसीएम, तो यहाँ पर आ गया root three minus root three, ठीक है। अब यहाँ पर root three minus root three कर दोगे तो क्या मिलेगा बताओ, root three minus root three करोगे तो जीरो मिलेगा, और यहाँ पर आ जाएगा फोर, अब यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास जीरो। तो बस यही हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा सोल्यूशन। देखो कितना इजी है, दो दो स्टेप में सारा हुआ जा रहा है, कुछ भी नहीं करना है, बस भैया इसकी वैल्यू याद कर लेना, ठीक है। थ्री भी हो गया। अब हम लोग इसी का फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। तो जो फोर्थ क्वेश्चन है वो कह रहा है कि भैया ये है हमारे पास कॉस फोर्टी फाइव, तो यहाँ पर हमने लिख दिया कॉस, ये हो गया हमारे पास 45, और फिर हमारे पास है कॉस 30, तो ये कर दिया कॉस 30, और फिर हमारे पास है प्लस साइन 45, ये हो गया साइन, ये हो गया हमारे पास 45, क्लियर है। फिर है हमारे पास साइन 30, फिर हमने कर दिया यहाँ पर साइन, ये हो गया हमारे पास 30। अब यहाँ पर देखो कॉस 45 है, क्या है हमारे पास कॉस 45, और कॉस 45 की जो वैल्यू होती है वो होती है one by root two, one by root two, ठीक है, बीच में मल्टीप्लाई। अब यहाँ पे लिखा है कॉस 30, कॉस 30 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ पर थ्री बाई टू कर दिया, ठीक है, प्लस कर दिया। साइन यहाँ पर है हमारे पास 45, साइन 45 की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू, यहाँ लिख दिया वन बाई रूट टू कर दिया। अब यहाँ पर मल्टीप्लाई, और साइन 30 की जो वैल्यू होती है ये होती है वन बाई टू हो गया, तो यहाँ पर वन बाई टू कर दिया, क्लियर। अब रूट थ्री इंटू वन कर दो, तो रूट थ्री इंटू वन क्या आ जाएगा भैया, यहाँ पर आएगा रूट थ्री, क्लियर। और यहाँ पर देखो टू इंटू रूट टू है, तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा हमें टू, ये मिल जाएगा रूट टू, बीच में प्लस प्लस कर दिया, यहाँ पर वन इंटू वन वन, और डिवाइड में क्या आ जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा टू, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास रूट टू हो जाएगा, क्लियर। चलो अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे टू रूट टू एलसीएम ले लिया। जब टू रूट टू एलसीएम लिया तो यहाँ पर आ गया रूट थ्री, और यहाँ पर आ गया प्लस, ये हो जाएगा हमारे पास वन, तो यहाँ पर हमारा जो आंसर आ गया रूट थ्री प्लस वन, और यहाँ पर हो गया डिवाइड में टू रूट टू। यही हो गया हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर का हमारा आंसर। देखो कितना ईजी है, बिल्कुल कितना ईजी है, बिल्कुल हलवा लग रहा है ना ये क्वेश्चन, कुछ भी है बताओ, कुछ भी दिख रहा है इसमें नहीं है, सब ईजी लग रहा होगा, क्योंकि करना ही क्या है इसमें, बस वैल्यू तो रखनी है और कुछ करना ही नहीं है हमको। ओके, क्लियर हो गया। अब देखो हमें आगे क्या करना है, आगे क्वेश्चन नंबर हमें फाइव करना है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव को लिख लेते हैं। क्वेश्चन जो फाइव है यहाँ पर वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है भैया टेन थर्टी, लो यहाँ लिख दिया टेन, ये कर दिया हमने थर्टी, गॉट इट। अब आगे कह रहा है कॉसेक सिक्सटी, यहाँ कर दिया कॉसेक, कॉसेक सिक्सटी कर दिया, क्लियर। प्लस यहाँ पर हो जाएगा टेन सिक्सटी, तो यहाँ पर कर दिया टेन सिक्सटी, और फिर यहाँ पर है हमारे पास सेक थर्टी, तो ये कर दिया हमने सेक थर्टी, क्लियर हो गया। अब यहाँ पर जो टेन थर्टी है इसकी वैल्यू क्या है, टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई रूट थ्री होती है, वन बाई रूट थ्री कर दिया। अब यहाँ पर कॉसेक कितना है, सिक्सटी है। अब देखो कॉसेक जो सिक्सटी है इसकी वैल्यू हो जाएगी टू बाई रूट थ्री, क्या होगा टू बाई रूट थ्री हो गया, क्लियर। प्लस यहाँ पर हो गया। अब यहाँ पर क्या दिख रहा है, यहाँ पर दिख रहा है टेन सिक्सटी। अब टेन सिक्सटी की जो वैल्यू है वो होगी रूट थ्री, तो रूट थ्री कर दिया, यहाँ पर मल्टीप्लाई, यहाँ पर सेक थर्टी। अब देखो सेक जो थर्टी है ना, इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी हमारे पास टू बाई रूट थ्री, तो टू बाई यहाँ पर हमने कर दिया रूट थ्री। अब रूट थ्री से रूट थ्री हमारा कैंसिल, यहाँ पर करेंगे तो ये हो जाएगा two by three, root three into root three क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो हमने यहाँ पर क्या कर दिया, थ्री कर दिया, प्लस कर दिया, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सिर्फ टू, यहाँ पर एलसीएम वन ले लिया, यहाँ पर किया थ्री, ये हो जाएगा टू प्लस थ्री टू जा सिक्स, और ये हो जाएगा हमारे पास एट बाई थ्री। तो एट बाई थ्री हमारा आंसर आ गया, ठीक है। अब इसको होल में लिखना चाहो तो होल में भी कर दो, और ऐसे ही कर दोगे तो भी हमारा आंसर सही होगा, ठीक है। इसको होल में लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा टू थ्री टू जा six seven eight two whole two by three, ये हो जाएगा हमारा थ्री टू जा six six two eight eight by हमारे पास क्या आ रहा है, आंसर आ रहा है। क्लियर हो रही इतनी बात। अब क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो सिक्स गिवन है वो कह रहा है टू कॉस स्क्वायर सिक्सटी। अब देखो यहाँ पर स्क्वायर वाला आ गया, तो चलो यहाँ लिखा कॉस, ये हो गया स्क्वायर, ये हो गया हमारे पास सिक्सटी प्लस यहाँ पर हम कर देंगे थ्री, यहाँ हो जाएगा साइन, ठीक है, साइन स्क्वायर, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास फोर्टी फाइव। क्लियर। अब यहाँ कर दिया माइनस थ्री, ये हो गया sine square, sine square thirty, और यहाँ पर हो गया हमारे पास plus two cosec cos sorry cos square ninety, ठीक है। फिर से एक चेक करते हैं इसे, तो यहाँ पर हमारे पास two cos square sixty, two cos square sixty, three sine square forty five, sine square forty five minus three sine square thirty, और यहाँ पर है plus two cos square ninety. अब देखो अब करना क्या है, बहुत सिंपल है, वैल्यू लिख दो, उसमें स्क्वायर कर दो, हो गया आंसर फिर से वैसे ही। तो यहाँ पर ना हमारे पास टू लिखा है तो हमने पहले टू लिख दिया। अब देखो कॉस सिक्सटी, स्क्वायर को दो सेकंड के लिए भूल जाओ, क्या कह रहा है यहाँ पर कॉस सिक्सटी, कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है one by two, one by हमने टू कर दिया, ठीक है। यहाँ पर हो गया हमारे पास स्क्वायर, स्क्वायर क्यों हो गया क्योंकि यहाँ पर भी स्क्वायर लगा हुआ है, बीच में क्या है प्लस, तो प्लस कर दिया, यहाँ पर थ्री है तो थ्री कर दिया। अब यहाँ पर है साइन फोर्टी फाइव, अब साइन फोर्टी फाइव होता है वन बाई रूट टू, क्या होता है वन बाई रूट टू, और यहाँ पर लग गया हमारे पास स्क्वायर। क्लियर। बीच में क्या माइनस, तो ये माइनस कर दिया, यहाँ पर क्या है थ्री, तो ये हो गया थ्री। अब यहाँ पर लिखा है साइन स्क्वायर थर्टी, अब साइन स्क्वायर थर्टी मतलब देखो स्क्वायर को दो मिनट के लिए भूल जाओ, साइन थर्टी की वैल्यू बताओ क्या होती है, साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो यहाँ कर दिया वन बाई टू और यहाँ पर लगा दिया हमने स्क्वायर, प्लस यहाँ पर कर दिया टू। अब यहाँ पर कॉस स्क्वायर लगा, फिर से स्क्वायर भूल जाओ, कॉस नाइन्टी की वैल्यू याद करो क्या होती है भैया, जीरो होती तो जीरो, यहाँ पर स्क्वायर, क्या फर्क पड़ता है, जीरो में स्क्वायर हो या फिर दो हज़ार का स्क्वायर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये हो गया हमारे पास वैल्यू। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पर है हमारे पास टू, ठीक है, तो टू किया, बीच में आ जाएगा मल्टीप्लाई, ब्रैकेट खोलेंगे तो one by four, one by four, देखो वन का स्क्वायर वन रहेगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, प्लस यहाँ पर हो गया थ्री और यहाँ पर हो जाएगा into one by two, clear हो जाएगा। रूट टू, रूट टू का स्क्वायर क्या होता है, टू होता है, गॉट इट। अब यहाँ पर माइनस, यहाँ पर हो गया थ्री मल्टीप्लाई वन बाई फोर, तो ये वन बाई फोर हो गया, और यहाँ पर देखो जीरो भैया जीरो रहता है, इसको छोड़ देते हैं।
अब इसमें आ जाओ, इसको करेंगे टू टू से चला जाएगा तो वन बाई टू और ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा थ्री बाई टू और यहाँ पर आ जाएगा माइनस थ्री बाई फोर आ गया। Got it. अब हमारे पास क्या आ गया, वन बाई टू आ गया और यहाँ पर आ गया प्लस थ्री बाई टू आ गया और यहाँ पर माइनस थ्री बाई फोर हो गया। अब इसको करते हैं नेक्स्ट पेज में। तो देखो यहाँ पर ना दूसरा पेज ले लेते हैं। यहाँ पर जो हमारे पास दिया हुआ है वन बाई टू है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने लिखा वन बाई टू, इसको यहाँ पर लिख लिया one by three by two और यहाँ कर दिया माइनस थ्री बाई फोर, ठीक है, फिर से लिखा। अब इसको दो मिनट के लिए हटा देते हैं। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि एलसीएम लेने वाले हैं। एलसीएम लेंगे, एलसीएम क्या आ जाएगा फोर, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू प्लस यहाँ पर थ्री टू ज़ा सिक्स और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास माइनस थ्री, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास कितना, ये आ जाएगा हमारे पास three two six, sorry three two eight, eight में माइनस फाइव चला जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारे पास फाइव, ओके माइनस थ्री चला जाएगा तो आ जाएगा हमारे पास फाइव, फाइव बाई क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं one whole, okay one by four, देखो फोर वन ज़ा फोर और फोर प्लस वन क्या हो जाएगा फाइव हो जाएगा, तो ये भी आंसर है। अगर ऐसा नहीं लिखना चाहो ऐसा भी लिख दोगे फाइव बाई फोर तो भी आंसर सही है, कोई भी ये आंसर काटेगा नहीं, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर हमारे सिक्स का आंसर, गॉट इट। अब इसी तरह सेवन पे आ जाओ, तो सेवन भी हमारा बहुत ईजी है। तो जो क्वेश्चन नंबर सेवन है उसमें कह रहा है कि साइन स्क्वायर थर्टी, ये कर दिया साइन, ये हो गया स्क्वायर, ये हो गया हमारे पास थर्टी, क्लियर हो गया। अब यहाँ पर हमने कर दिया cos, cos square forty five, cos square forty five plus four, यहाँ कर दिया हमने टेन, यहाँ पर हो गया हमारे पास स्क्वायर थर्टी और लास्ट में नहीं है, ये है वन बाई टू और यहाँ है sine square ninety, sine square ninety बहुत ही लंबा क्वेश्चन है, प्लस है one by eight cot square sixty, ठीक है। फिर से चेक करते हैं, साइन स्क्वायर थर्टी क्लियर है और cos square forty five clear, four plus four tan square thirty, four tan square thirty one by two, sine square ninety one by eight cot square sixty, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास क्वेश्चन सेवन। अब देखो साइन स्क्वायर थर्टी है ना, साइन स्क्वायर थर्टी है तो पहले सोचो साइन थर्टी की वैल्यू क्या है। साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो हमने वन बाई टू कर दिया। अब यहाँ पर क्या लगा हुआ है, स्क्वायर लगा है ना, तो स्क्वायर लगा दो, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर कॉस फोर्टी फाइव है, क्या है कॉस फोर्टी फाइव, इसकी वैल्यू क्या होती है वन बाई रूट टू होती, तो वन बाई रूट टू कर दिया। और यहाँ पर भी स्क्वायर लगाया तो यहाँ पर भी हमने स्क्वायर लगा दिया, प्लस कर दिया हमने फोर। अब यहाँ पर है टेन थर्टी, स्क्वायर है ना, दो मिनट के लिए भूल जाओ। यहाँ पर क्या है टेन थर्टी है, टेन थर्टी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री होती है, तो वन बाई रूट थ्री कर दिया और यहाँ पर आ गया हमारे पास स्क्वायर, ठीक है, प्लस कर दिया, यहाँ पर हो गया वन बाई टू।
यहाँ पर दिया है साइन और यहाँ पर हमारे पास 90, साइन 90 की वैल्यू होती है भैया 1 और 1 का क्या हो जाएगा स्क्वायर, तो भैया 1 ही रहेगा। चलो लिख दिया हमने, वन बाई एट है यहाँ पर, और यहाँ पर है कॉट 60, यहाँ पर कॉट स्क्वायर 60 है। कॉट स्क्वायर, कॉट 60 की जो वैल्यू होती है वो होती है वन बाई रूट थ्री, तो वन बाई रूट थ्री कर दिया और यहाँ पर कर दिया हमने स्क्वायर, ठीक है। चलो अब इसको हम लोग इसका स्क्वायर खोलते हैं तो ये हो जाएगा हमारे पास वन बाई फोर, ठीक है, मल्टीप्लाई वन बाई क्या हो जाएगा टू, रूट टू का स्क्वायर होता है टू, प्लस कर दिया यहाँ पर फोर और यहाँ पर इंटू हो गया वन बाई थ्री, देखो रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री, ठीक है, प्लस यहाँ पर हो गया, इसका करोगे तो वन बाई टू ही आएगा और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास प्लस वन बाई थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, तो यहाँ पर आ गया चौबीस, ठीक है। अब इसको कर दो तो ये आ जाएगा हमारे पास वन बाई फोर टू ज़ा एट, मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन इंटू वन वन, फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ पर आ गया एट और यहाँ पर होगा फोर बाई थ्री, तो ये हो गया फोर बाई थ्री, ठीक है, प्लस ये हो गया हमारे पास वन बाई टू और यहाँ पर हो गया plus one by twenty four, got it. अब हमें क्या करना है, अब सिंपल सा हमें यहाँ पर एलसीएम ले लेना है। एलसीएम कितना आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा, तो यहाँ पर हमने ट्वेंटी फोर एलसीएम ले लिया। एट से करो तो एट थ्री ज़ा चला जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा प्लस थ्री से करो एट जाएगा और थ्री एट जा एट फोर जा क्या होगा थर्टी टू, यहाँ पर थर्टी टू कर दिया, प्लस यहाँ पर करेंगे ट्वेल्व आ जाएगा और यहाँ पर करेंगे वन आ जाएगा। ऐड करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास थर्टी फाइव और यहाँ पर फोर्टी सिक्स सेवन फोर्टी एट, तो यहाँ पर होगा forty eight by twenty four. अब इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी फोर टू जा चला जाएगा, तो यहाँ पर जो टू आया ना यही होगी हमारी इसका वैल्यू और ये हो गया इसका आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। देखो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है बिल्कुल। देखो करना ही क्या है, प्लस माइनस डिवाइड ही करना है, मगर इसकी वैल्यू पता होगी तभी, अगर नहीं पता होगी तो ये इजी इजी से क्वेश्चन जो आपके मार्क्स बढ़ा सकते हैं, आपके परसेंटेज बढ़ा सकते हैं, वो कम भी कर सकते हैं अगर आपने ये छोटा सा टेबल याद नहीं किया होगा तो। तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी हमारा हो गया, ठीक है। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर एट को, तो चलो एट को हम लोग लिखते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर एट है वो हमारे पास है कॉट स्क्वायर थर्टी है, क्वेश्चन एट यहाँ पर लिखा हमने क्वेश्चन एट, यहाँ हो गया कॉट, ये हो गया स्क्वायर और यहाँ पर हमने कर दिया थर्टी, ठीक है। अब यहाँ पर हो जाएगा माइनस टू कॉस स्क्वायर, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थर्टी, ठीक है, माइनस थ्री बाई फोर हो गया, माइनस क्या है three by four sec sec square forty five, ठीक है, और यहाँ पर प्लस वन बाई फोर ये हो गया हमारे पास कॉसेक स्क्वायर थर्टी, ठीक, ये हो गया क्वेश्चन एट। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर कॉट थर्टी की वैल्यू बताओ क्या होती है, कॉट थर्टी की वैल्यू हो जाएगी रूट थ्री, तो यहाँ लिख दिया रूट थ्री, स्क्वायर है तो भैया स्क्वायर हमने यहाँ पर क्या कर दिया, लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस है, माइनस किया टू लिखा, यहाँ पर कॉस स्क्वायर थर्टी, तो कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू होती है, तो रूट थ्री बाई टू किया और यहाँ पर हमने क्या कर दिया, स्क्वायर लगा दिया, माइनस यहाँ कर दिया थ्री बाई फोर, और यहाँ पर है सेक स्क्वायर फोर्टी फाइव है, क्या है सेक स्क्वायर फोर्टी फाइव, और इसकी वैल्यू क्या होती है, सेक स्क्वायर फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है रूट टू, तो ये कर दिया रूट टू, और यहाँ पर हो गया स्क्वायर, और यहाँ पर हो गया वन बाई फोर, और यहाँ पर कॉसेक स्क्वायर थर्टी, कॉसेक की जो वैल्यू होती है ना ये होती है हमारे पास टू होती है, ठीक है, एक मिनट, कॉसेक की होती है मेरे ख्याल से, हाँ रूट टू होती है, ओके थर्टी है हमारे पास कॉसेक, तो ये टू होता है, टू, ठीक। तो इस जो कॉसेक है ना इसका हो जाएगा टू, और यहाँ पर स्क्वायर तो ये हो जाएगा टू, क्लियर। अब देखो रूट थ्री स्क्वायर का मतलब क्या होगा, रूट थ्री स्क्वायर का हो जाएगा मतलब थ्री, अब ये हो जाएगा हमारे पास थ्री, रूट थ्री का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारे पास टू इंटू रूट थ्री का स्क्वायर मतलब थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फोर, टू का स्क्वायर मतलब फोर, माइनस यहाँ पर कर दिया three by four multiply root two का स्क्वायर मतलब टू, यहाँ पर प्लस वन बाई फोर, टू का स्क्वायर मतलब यहाँ पर फोर, फोर से फोर कैंसिल, टू से हमारा फोर कैंसिल, अब यहाँ से भी हमारा ये कैंसिल, अब यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री, ठीक है, यहाँ कर दिया माइनस थ्री बाई टू कर दिया, माइनस थ्री बाई टू कर दिया, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा प्लस वन आ जाएगा, ठीक, क्लियर इतनी बात। अब इसको हम लोग सॉल्व कर लेंगे, कैसे, एलसीएम लेके, यहाँ पर अपॉन में वन कर दो, यहाँ पर भी अपॉन में वन कर दो, एलसीएम आ जाएगा हमारे पास टू, टू थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस थ्री माइनस थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा प्लस का टू, ठीक है, थ्री थ्री क्या आ जाएगा सिक्स कैंसिल, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू बाई टू, टू से टू कैंसिल आ गया हमारे पास वन, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर एट का हमारा आंसर। देखो कितना ईजी है, है ना ईजी, बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा ईजी से भी आसान, ईजी से भी आसान हो गया। अब क्वेश्चन नंबर एट हो गया, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन जो नाइन है ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छा, ज़्यादा अच्छा नहीं है, बस थोड़ा सा। तो यहाँ पर है कॉस जीरो डिग्री प्लस, फिर है यहाँ पर कॉस फोर्टी फाइव, तो यहाँ कर दिया कॉस फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, और यहाँ पर है प्लस, यहाँ पर है sine thirty, sine thirty, got it. अब यहाँ पर ना दूसरे ब्रैकेट में हम कर दिया साइन नाइन्टी, साइन ये हो गया नाइन्टी, और माइनस कॉस यहाँ पर हो गया हमारे पास फोर्टी फाइव, और यहाँ पर हो गया प्लस कॉस ये हो गया हमारे पास सिक्सटी, क्लियर हो गया।
अब यहाँ पर इसकी वैल्यू बताओ, कॉस जो जीरो होता है, कॉस जीरो नहीं मतलब कॉस जीरो डिग्री की जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, वन होती है, कर दिया। अब कॉस 45, कॉस 45 की वैल्यू क्या होगी, one by root two, one by root two कर दिया। देखो इसमें स्क्वायर नहीं लगा हुआ है, सिंपल सा सिर्फ ऐसा ही है। अब यहाँ पर साइन थर्टी दिख रहा है ना, साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू, क्लियर, ये हो गया। ब्रैकेट लगा है लगा दो, यहाँ पर भी आ जाओ। साइन नाइन्टी की वैल्यू, साइन नाइन्टी होता है वन, कर दिया, माइनस कॉस फोर्टी फाइव, क्या है यहाँ पर कॉस, एक बार चेक कर लेते हैं, हाँ कॉस फोर्टी फाइव है, तो कॉस फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है one by root two, clear. और यहाँ पर हमारे पास cos sixty, one by two, one by हमारे पास आ गया टू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करना है, चलो कर लेते हैं। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिल जाएगा। इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ओके, यहाँ लिखा हमने one plus one by two, इसको उठा के यहाँ लिया, ठीक है, प्लस कर दिया हमने one by root two, clear. कुछ नहीं किया, बस यहाँ पर डिजिट को आगे पीछे कर दिया, ठीक है, वन बाई टू कर दिया, minus one by root two कर दिया, क्लियर हो गया। अब देखो इसमें एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम लेके इसको करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा टू और यहाँ पर आ जाएगा थ्री, थ्री बाई टू आएगा। देखो यहाँ पर वन है, इसका एलसीएम ले लोगे टू आ जाएगा, तो टू से ये हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा, तो two plus one three, three by two, clear. यहाँ पर आ गया हमारे पास वन बाई रूट टू। अब इसमें भी सेम यही करोगे तो इसमें भी आ जाएगा थ्री बाई टू और यहाँ पर आएगा minus one by root two, clear. अब देखो ध्यान से देखो, अब इसको ध्यान से देखो तो ये कुछ दिख रहा होगा इतना, ये a प्लस बी, ये a माइनस बी, ये एक फॉर्मूला दिख रहा होगा कि इसका a square minus b square का, यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है, ध्यान देना। ये है हमारा एक फॉर्मूला। क्या होता है ये फॉर्मूला, ये होता है हमारा a square minus b square का फॉर्मूला होता है a प्लस बी, और यहाँ पर लिख दिया हमने a माइनस बी, ये होता है इसका formula, a plus b a minus b, ठीक है। ये a square minus b square मतलब a plus b a minus b, समझ गए इतनी बात। अब हमें क्या करना है, इसके अकॉर्डिंग इसको अरेंज करना है। ये हमारा a plus b a minus b के अकॉर्डिंग लिखा, हम लोग इस तरह लिख देंगे तो ये बन जाएगा हमारा थ्री बाई टू का स्क्वायर, ये a है ये b है, ठीक है, और ये बीच में माइनस, यहाँ पर आ जाएगा वन बाई रूट टू का स्क्वायर। समझ गए इतनी बात। इसमें कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हो या फिर Instagram में भी पूछ सकते हो, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ये हो जाएगा नाइन बाई फोर, ठीक है। यहाँ पर होगा वन बाई टू, ठीक है। अब इसका एलसीएम ले लेते हैं, यहीं पे कर देते हैं, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, यहाँ पर हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा नाइन और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू।
इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा सेवन बाई फोर, और सेवन बाई फोर ही हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा आंसर, ठीक है। तो ये हो गया आंसर, क्लियर। तो क्वेश्चन नंबर नाइन भी हो गया, एट भी हो गया। अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन को। अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर जो टेन दिख रहा है, अब इस क्वेश्चन नंबर टेन में ना हमें वही करना है, मगर यहाँ पर कहा गया है कि भैया ये इक्वल्स टू ये हमें लाना है। क्या कहा है क्वेश्चन है, सो डैट, मतलब right hand side equals to left hand side हमें करके दिखाना है। तो कैसे करेंगे वो देखो, यहाँ पर ना दिया हुआ है वन, तो वन लिखा, माइनस यहाँ पर है साइन सिक्सटी। अब साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू होती है, लिख दिया। डिवाइड में है कॉस सिक्सटी, इसकी वैल्यू होती है वन बाई टू, क्या होगा वन बाई टू, ये भी हमने कर दिया, गॉट इट। अब इक्वल्स टू है, यहाँ पर है टेन सिक्सटी, इसकी वैल्यू होती है रूट थ्री माइनस वन है, लिख दिया। यहाँ पर भी टेन सिक्सटी मतलब यहाँ पर भी रूट थ्री आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा प्लस वन, लिख दिया, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब देखो हमें क्या करना है, सबसे पहले ये जो ऊपर दिख रहा है यहाँ पर, इसमें अपॉन में वन करके इसमें एलसीएम ले लेना है। तो जब इसका हम लोग एलसीएम लेंगे तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा टू और यहाँ पर होगा two minus root three, LCM लेना तो आता ही होगा, ठीक है। और यहाँ पर डिवाइड में वन बाई टू, तो ये कर दिया हमने one by two equals to कर दिया। यहाँ पर लिखा है रूट थ्री माइनस वन और यहाँ पर कर दिया हमने रूट थ्री प्लस वन। देखो फिर से देखो क्वेश्चन ने क्या कहा था कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड हमें लाना है, तो उसके लिए हमें दोनों को इक्वल लाना है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर टू से टू हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या टू माइनस रूट थ्री। अब टू माइनस रूट थ्री को हम लोग इसके जैसा तो बना नहीं सकते किसी भी हाल में, मगर इसको हम लोग टू माइनस रूट थ्री कर सकते हैं अगर हम लोग यहाँ पर रूट थ्री माइनस वन और डिवाइड में भी रूट थ्री माइनस वन का मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। अब कह दो ऐसा क्यों कर रहे हो, देखो पहली बात तो अगर हम इसको काट देंगे फिर से हमें ये वही वैल्यू मिल जाएगी, मिल जाएगी ना, और जब हम इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम यही हमें मिल जाएगा। देखो कैसे, यहाँ पर हमने लिखा two minus root three, clear, equals to, अब इसका मल्टीप्लाई करो, पहले रूट थ्री का इस पूरे में मल्टीप्लाई करो, root three into root three मतलब यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास three, root three into one करोगे तो माइनस का मिल जाएगा रूट थ्री, क्लियर। अब माइनस वन का इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस रूट थ्री मिल जाएगा, और minus one into minus one हो जाएगा यहाँ पर प्लस वन, क्लियर, समझ में आ गया। अब इसमें वैसे ही नीचे में भी कर दूँ, root three into root three मतलब थ्री, और यहाँ पर होगा रूट थ्री इंटू वन तो यहाँ पर होगा माइनस का रूट थ्री। अब वन का इसमें कर दोगे तो प्लस का रूट थ्री हो जाएगा, और यहाँ पर होगा यहाँ पर माइनस का one, minus one into plus one तो माइनस वन, रूट थ्री से रूट थ्री हमारा कैंसिल हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखो दिख रहा है कि ये लिखा है two minus root three equals to कर दिया। अब यहाँ पर है थ्री है, ठीक है, और यहाँ पर वन है, थ्री प्लस वन क्या हो जाएगा फोर। अब यहाँ पर root three minus root three कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू रूट थ्री, वो भी लगेगा क्या माइनस का, और डिवाइड में यहाँ पर क्या आ रहा है थ्री माइनस वन तो हो गया टू।
अब एक चीज़ समझो, इसमें हम लोग एक काम कर सकते हैं जो कि है यहाँ पर टू को कॉमन लेना, यहाँ पर भी फोर है, यहाँ पर भी टू है। अगर यहाँ हम टू कॉमन ले ले तो यहाँ बचेगा टू माइनस रूट थ्री, है ना, और डिवाइड में क्या है टू, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ पर देखो यहाँ पर हमें मिल गया है टू माइनस रूट थ्री और यहाँ पर मिल गया है टू माइनस रूट थ्री, और यही हो गया इस क्वेश्चन का हमारा सोल्यूशन। ठीक है, देखो कितना ईजी है, देखो कितना इजी था, कुछ करना पड़ा नहीं, बस हल्का सा दिमाग लगाना पड़ा। ठीक है, तो इसका ये पहला पार्ट था। अब इसी में ही दूसरा पार्ट भी दिया है, उसको भी हम लोग कर लेते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन जो सेकंड है ना, इसमें कह रहा है cos thirty plus sine sixty, one plus sine thirty plus cos sixty equals to cos thirty. देखो कितना कितना ईजी लग रहा है क्वेश्चन देखने में, और करने में ना तो ईजी से भी आसान लगेगा, मगर आपको इसकी वैल्यू पता होनी चाहिए। तो वैल्यू तो हमें पता है, हमने इंट्रोडक्शन वीडियो देखा है और अच्छे से समझा है। तो यहाँ पर लिखा है कॉस थर्टी। अब कॉस जो थर्टी है ना, इसकी वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, ये कर दिया हमने। और यहाँ पर है साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। ठीक है, डिवाइड में आ गया, वन लिखा है वन कर दिया, plus sine thirty, sine thirty की वैल्यू होती है वन बाई टू, और यहाँ पर है कॉस सिक्सटी, इसकी भी वैल्यू होती है one by two, equals to यहाँ पर क्या लिखा है कॉस थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, इसमें करना है सो that, मतलब इसको लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड ला के दिखाना है। तो अभी लाते हैं, सबसे पहले इसका हम लोग एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा टू, और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास root three plus root three, clear. Divide में इसका एलसीएम ले लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा टू, और यहाँ हमें मिलेगा टू प्लस वन, और यहाँ पर हो जाएगा प्लस वन, क्लियर। और यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री बाई टू हो गया, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा two root three, root three, और डिवाइड में आ गया हमारे पास टू, ये वाला टू, और इस पर आ जाओ, यहाँ पर है two plus one plus one, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर बाई टू, तो ये हो गया four by two, clear. Two से टू, टू से फोर, तो यहाँ पर हम लिखते हैं root three by two, clear. अब यहाँ पर ना रूट थ्री बाई क्या बचेगा, टू टू ज़ा फोर टू, तो यहाँ पर आ जाएगा रूट थ्री बाई टू, और यहाँ पर हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का सेकंड का हमारा आंसर, ठीक है। तो कितना इजी थे ये सारे क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा इजी थे। बस शर्त इतनी है कि हमें वो ग्राफ नहीं, ग्राफ तो नहीं बोल सकते, उसको बोलेंगे ये टेबल, मतलब इनकी वैल्यू आना बहुत ज़रूरी है। तो भाई यार रिक्वेस्ट है कि वैल्यू है ना, सारी वैल्यू याद कर लो, फिर क्वेश्चन करने बैठो, तो क्वेश्चन बहुत ईजी कर ले जाओगे, ठीक है। कुछ खास है ही नहीं trigonometry, पूरी trigonometry डिपेंड करेगी उसके फॉर्मूले पे, वैल्यूज़ पे। तो वैल्यू अपनी बेसिक और हर एक चीज़ स्ट्रॉन्ग करते चलो, क्वेश्चन ईजी लगेगा। तो भैया इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं, आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे इसके आगे के क्वेश्चन।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो भैया कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब कर देना। और इस तरह के सारे सोल्यूशन अगर आपको चाहिए, आरएस हो या फिर NCERT हो या फिर आने वाले कुछ दिनों में आपको मिलेंगे लास्ट टेन ईयर के सोल्यूशन जो कि बोर्ड में क्वेश्चन आए हैं उसके, ठीक है। अगर ये सब चाहिए तो सब्सक्राइब कर लो, वरना मिलते रहेंगे।